असलाम अलेकों, वेलकम तो GFX Mentor, मैं आपका टीचर इम्रान, आप लोगों ने यकीनन लेयर्स के पैनल के बरावर में एक पैनल जरूर देखा होगा चैनल्स और जरूर सोचा होगा कि यार ये किस काम का है, तो आज हम बात करेंगे चैनल्स की, यस और चैनल्स बैसिकली हमार अलफा चैनल्स होते हैं, तीसरा एक और होता है, स्पॉर्ट कलर चैनल्स, भी हम अलफा चैनल्स और स्पॉर्ट कलर चैनल्स की बात नहीं करेंगे, लेकिन मैं आप लोगों को बताऊंगा क्लर चैनल्स का क्या काम है, और उससे हम कैसे समय सकते हैं, और उसके आगे हम बहु फुल सा पैरिट है और इसके मैंने इमेज रखे विए बहुत ही हाई कॉलिटी बहुत खुबसूरत सा है और बहुत ही प्यारे कलर्स इसमें मौझूद है और इस इमेज को लेने का परपस यह यह कि आज हम देखने वाले हैं चैनल्स का पैनल होता है आपके यहां लेयर्स के बराबर में यह रहा चैनल्स तो बाइड डिफॉल आपके बास अब जैसे यह मेज आजीबी है तो आपको रेड ग्रीन ब्लू यानि आज़िप का कमपॉजिट इमेज दिख रहा होगा प्लस रेड दिख रहा है ग्रीन दिख रहा है और ब्लू दिख रहा है याद रखिए रेक कर देता है राइट उसी तरह से याने का मक्सद यह कि जो वाइट रोशनी आपको दिख रही है उसमें मुफ्तलिफ कलर मौज़ूद होते हैं ठीक उसी तरह से रेड ग्रीन ब्लू मिक्स होकर वाइट बना देते हैं और अगर रेड ग्रीन ब्लू को हम हटा दें तो ब्ल मौजूदगी है यानि के रेड की प्रेजनस है यहां पर अगर ग्रीन पर जाता हूं तो जहां ग्रीन सपॉट्स हैं वह आपको लिए डिकh रहा होगा और जहां ब्लू है अगर जाता हूं तो ब्लू वाला एरिया आपको वाइट दीख रहा होगा रकौर्स से लेकें तो भी थोड़ा सा यहां पर brightness आपको देख रही है right so basically यह बस दिमाँ में रखें कि हम किसी भी color की information यहां से देख सकते हैं अब of course इसके साथ हम और भी बहुत कुछ कर सकते हैं लेकिन अभी के लिए मैं सिर्फ आपनों को समझाना चाहरा हूं RGB हैं क्या यह different colors को मिला करके आपके सारे colors परने होते हैं इस चीज को बहुत बहुतर तरीके से और मैं समझाने के लिए एक file ले रहा हूं simply किसी भी size की file ले ले say मैं 800 by 800 की pixels की file ले रहा हूं and let's suppose इसमें मैंने fill कर दिया black color अब याद रखीगा red green and blue यह light के colors हैं रोशनी के colors हैं और इन colors को पूरा मिलाएंगे पूरा 100% करेंगे तो आपका white बनता है और इनको अगर खतम कर देंगे तो आपका black बनता है अगर मैं अपने red channel में आकर के brush से एक hard brush लेकर के मैंने simply यहां पर आके अगर एक click कर दिया तो एक circle यहां बन जाएगा और अगर आप अपने image में जाके देखें याने RGB composite में देखें तो आपको red color का circle लिख रहा है देखें जबके मैंने यहां पर लगाया तो white color right now अगर मैं green यहां पर और मज़े की बाद इन दोनों के mix होने पर आपका बन रहा है yellow right और अब आज है blue पर अगर मैं blue पे click कर दूँ तो ये आपका blue बन जाएगा और मज़े की बात देखें याँ पर ये green and red मिलने पर yellow बन रहा है green and blue मिलने पर cyan बन रहा है blue and red मिलने पर magenta बन रहा है ये वही है cyan, magenta and yellow याद रखेगा RGB से ही सारे colors मिल रहे हैं और सारे colors बन रहे हैं मैं समझाता हूँ आप लोगों को पहले यहां तक अगर आपने वो समझ में आगया तो फिर आगे बढ़ते हैं और खास कोड़ के एक और बात कि देखें RGB के तीनों के मिलने पर यहां center में आपके पास white बना हुआ है तो अब हमेशे हैद रखीगा के channels में especially RGB channels में अगर आपको कहीं पर कोई bright color दिख रहा है तो उसकी color की presence मौझूद है यहां पर आप ना RGB में जैसे मैंने कहा कि सबसे ज्यादा colors मौझूद होते हैं तो कितने होते हैं यह मैं आपको बता दूँ के हर channel में 256 values होती है like 0 to 255 हर channel में 256 values है that means के from dark to light right 256 colors हो सकते है red के उसी तरह से green के और उसी तरह से blue के और इन तीनों को अगर हम आपस में multiply करें याद रखें algebra में भी आप लोगों ने देखा होगा x और y अगर 7 लिखा होते था तो वापस में multiply होते थे exactly उसी तरह से RGB साथ लिखा हुआ है और इन तीनों की values जो है 256 है और तो 256 multiply by 256 multiply by 256 बनते है 16.7 million colors exactly यह आप लिए उनकी वही value है जो आप लोग कई मर्दब मोबाइल फून खरीदते हैं कि 16M colors हैं यह नहीं तो यस आपके 16.7 million colors होते हैं RGB में CMYK चार color से मिलके बनता है लेकिन उसमें कम colors होते हैं अगर मैं आपको एक new file लेकर दिखाओं कि CMYK किस तरह से बन रहोते हैं मैं यहां से एक new file ले रहा हूं और CMYK color mode में ले रहा हूं create करें अब यहां का सिलसला थोड़ा सा different है याद रखिएगा CMYK light के colors नहीं है यह इंक के या pigment के colors हैं और pigment के colors और light के colors में बहुत बड़ा फरक है याद रखिएगा pigment colors वो colors होते हैं जो किसी surface पर लगाए जा सकते हैं so for example अगर मैं red color कहीं पर कर दूँ तो red हो जाएगा permanent लेकिन अगर मैं इस room में लाक the colors of pigment pigment colors use होते हैं किसी जगा पर लगाने के लिए so yes इसलिए printing के लिए कहा जाता है कि CMYK में design किया जाए दूसरी बात इसमें वो colors possible हैं जो printable हैं RGB में बेतहाशा colors हैं बहुत ज्यादा colors हैं इसमें से बहुत सारे colors हैं जो के print possible ही नहीं है and CMYK में वो सारे colors हैं जो के print possible हैं now अगर आप यहां पर आके देखें तो यह channels ठोड़ा से different हैं और इसमें difference क्या आ रहे हैं कि अगर मैं किसी भी color में white के जगा black करता हूं ठीक है so देखें मैं यहां पर click किया black और आपके image में क्या देख रहा है और होट से देखें actually इनके मिलने पर भी black बन रहा है तो जितने भी pigment वाले colors है याने CMYK अगर सब की quantity को मैं mix करता हूं तो वो बनता है black RGB के तमाम की तमाम को full quantity में mix करता हूं तो वो बनता है white I hope आप लोगों को यह color channels समझ में आया होंगे और CMYK और RGB का भी difference समझ में आया होगा and I hope आप लोगों को यह video भी पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो please like करें और subscribe नहीं किया तो please subscribe करें thank you झाल